बिहार विधान सभा चुनाव को लेकर जहां सभी दलों की तरप से प्रचार अभियान जारी है इसी बीच बिहार बीजेपी के दो बड़े नाम राजीव प्रताप्रुडी और शाहनवाज हुसेन को करो न होने की खबर है फिल हाल अभी तक केवल शाहनवाज हुसेन के करोन संक्रमित होने की पुष्टी हुई है शाहनवाज हुसेन ने खुद ट्वीट कर अपने COVID-19 से संक्रमित होने की जानकारी दी उन्होंने लिखा मैं कुछ ऐसे लोगों के संपर्क में आया था जो करोन संक्रमित पाए गए हैं आज मैंने अपना टेस्ट करवाया जो पॉजिटिव आया पिछले कुछ दिनों में मेरे संपर्क में आए लोगों से मैं निवेदन करता हूँ कि वो सरकारी दिशान इर देशों के मुताबिक अपनी करोन जाज करवा लें। साथ ही उपमुख्यमंत्री सुशील मोदी और स्वास्तिमंत्री मंगल पांडे की तबियत भी ठीक नहीं चल रही है। सुशील कुमार मोदी का करोन टेस्ट हुआ था लेकिन उनकी रिपोर्ट निगेटिव आई है लेकिन फिर भी इन दोनों नेताओं ने खुद आइसलेट कर लिया है। आपको बता दें की पिछले दिनों सुशील कुमार मोदी ने शहनवाज हुसैन के साथ चुनाव प्रचार किया था। निउस टेस्क